Hello friends, welcome to Exam Topper. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम Static gk के इंपॉर्टेंट टॉप थर्टी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये Static gk की सीरीज़ का पार्ट 66 है। Static gk से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले railway ntpc, group d, Ssc, CGL, CHSL, mts bank और आपकी आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है या आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। ये क्वेश्चन और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। ये Static gk का 66 वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गांधी शांति पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों बताइए, वह शुरू हुआ था 1995 में। ठीक है दोस्तों, भारत सरकार द्वारा जो है अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार जो शांति पुरस्कार है, भारत के राष्ट्रपिता जो कि थे महात्मा गांधी, उनके नाम पर दिया जाने वाला वार्षिक पुरस्कार है। इसके अलावा दोस्तों गांधी जी के शांति सिद्धांतों को श्रद्धांजलि स्वरूप भारत सरकार ने जो है ये पुरस्कार उन्नीस सौ पचानवे में उनके जो है 125वें जन्म दिवस पर आरंभ किया था। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मंगलयान कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो दोस्तों वह किया गया था श्री हरिकोटा से। ठीक है दोस्तों, 2011 और 2012 के बजट में जो है धन का आवंटन कर दिया गया था और 5 नवंबर 2013, ठीक है, मंगल, मंगलयान जो है मंगलवार के दिन दोपहर भारतीय समय यानी कि दो बजकर अड़तीस मिनट पर अप्रैल पर जो है हरिकोटा, श्री हरिकोटा जो है यानी कि आंध्र प्रदेश के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय प्रक्षेपण यान यानी कि P S L V C twenty five द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो दोस्तों वह दिया गया था देविका रानी, ठीक है, रॉरिक को। दोस्तों ये जो पुरस्कार है इसका प्रारंभ दादा साहेब फाल्के के जन्म शताब्दी यानी कि 1969 से हुआ था और उस वर्ष जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के लिए आयोजित सत्रहवें समारोह में जो है पहली बार ये सम्मान किसको दिया गया था? अभिनेत्री देविका रानी को। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम है सर सी डी देशमुख। ठीक है दोस्तों, देशमुख जो है 11 अगस्त 1943 से लेकर 30 जून 1949, ठीक है, इनका कार्यकाल था। इसके अलावा दोस्तों देशमुख का जो पूरा नाम है वह है चिंतामणि द्वारकानाथ देशमुख। और दोस्तों ये पह-, ये जो है भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर थे जिन्हें ब्रिटिश राज ने 1943 में गवर्नर के रूप में नियुक्त किया। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सेई सोब अंधकार पुस्तक के लेखिका कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है तस्लीमा नसरीन। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कितने रुपए के नए नोट में शक्तिकांत दास का हस्ताक्षर है? तो दोस्तों वह है 20 रुपए के नोट पर। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों वह है लियोन में स्थित, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो Exam Topper को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा एट्थ क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयुक्त राष्ट्र का सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य नहीं है? तो दोस्तों वह क्या है? जन्म दर और मृत्यु दर को कम करना। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य की। ये क्या है दोस्तों? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो है 2000 के सहस्त्री शिखर सम्मेलन में 2015 तक के लिए आठ वैश्विक विकास लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, जिन्हें दोस्तों क्या कहा गया है? सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य। इसके अलावा दोस्तों जो लक्ष्य हैं उनकी प्राप्ति के लिए जो संकल्प लिया है दोस्तों वह है भुखमरी और गरीबी को समाप्त करना, सार्वजनिक प्राथमिक सेवा, लिंग समानता और महिला सशक्तिकरण, शिशु मृत्यु दर घटाना, मातृत्व स्वास्थ्य को बढ़ावा देना और एच I V AIDS, malaria और अन्य बीमारियों से छुटकारा पाना। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान के उस शासक का नाम बताइए जिसने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो दोस्तों उनका नाम है महाराजा गंगा सिंह बीकानेर। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री का निवास किस मार्ग पर स्थित है? तो दोस्तों कहाँ पे है? सेवन लोक कल्याण मार्ग पर। ठीक है दोस्तों, सात लोक कल्याण मार्ग जो कि इसका आधिकारिक नाम है पंचवटी, ये जो है लटियन की दिल्ली के लोक कल्याण मार्ग पर स्थित एक पता है जो कि दोस्तों 1990 से भारत के प्रधानमंत्री का आधिकारिक निवास है। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, होमी भाभा पुरस्कार के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों ये पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? नाभिकीय ऊर्जा के योगदान के लिए। ठीक है, विशेष योगदान जो है उस क्षेत्र में नाभिकीय ऊर्जा के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नासा का डीप इम्पैक्ट अंतरिक्ष मिशन कौन से धूमकेतु केंद्रक के विस्तृत चित्र लेने के लिए प्रयोग में लाया गया? तो दोस्तों वह है टेम्पल वन। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शांति स्वरूप भटनागर वार्षिक पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए दिया जाता है? तो दोस्तों वह है विज्ञान और तकनीक के लिए। ठीक है दोस्तों, शांति स्वरूप भटनागर जो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी पुरस्कार, ये वार्षिक रूप से वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद द्वारा उल्लेखनीय और असाधारण अनुसंधान, इसके अलावा अप्लाइड या मूलभूत श्रेणी के जीव वैज्ञानिक, रासायनिक, पार्थिव, पर्यावरणीय, सागरीय और ग्रहिक, अभियांत्रिकी, गणितज्ञ, चिकित्सा और भौतिकी विज्ञान के क्षेत्रों में दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एशियाई खेलों का जो आरंभ है किस वर्ष में हुआ था? तो दोस्तों बताइए, वह हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। दोस्तों जो पहले एशियाई खेल थे चार से लेकर ग्यारह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में नई दिल्ली में आयोजित हुए थे। इसके अलावा दोस्तों ये जो खेल है पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार यानी कि उन्नीस सौ पचास में होने थे, मगर दोस्तों तैयारियों की जो देरी थी, ठीक है, उनके चलते इन्हें उन्नीस सौ इक्यावन के लिए टाल दिया गया था। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गांधी शांति पुरस्कार ये वार्षिक पुरस्कार किन्हें दिया जाता है? तो दोस्तों ये दिया जाता है व्यक्तियों और संस्थाओं को, ठीक है, गांधी शांति पुरस्कार। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मधुबनी कला क्या है? तो दोस्तों वह है बिहार में प्रचलित लोक कला, ठीक है। दोस्तों मधुबनी जो है पेंटिंग मिथिले का एक फोक पेंटिंग है, जो मिथिले का सॉरी मिथिला के नेपाल और बिहार के क्षेत्र में बनाई जाती है। दोस्तों ये जो पेंटिंग है इसमें मिथिलांचल की संस्कृति को दिखाया जाता है और मधुबनी जो पेंटिंग है उसको मधुबनी आर्ट और मिथिला पेंटिंग भी कहा जाता है, ठीक है। इसका पेंटिंग का नाम क्या होता है? मधुबनी पेंटिंग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बंधुआ मजदूरी कब लागू की गई थी? तो दोस्तों बताइए वह कब लागू की गई थी बंधुआ मजदूरी? वह की गई थी दोस्तों 1976 में, ठीक है। दोस्तों बंधुआ मजदूरी प्रणाली जो है या फिर उन्मूलन, ये अधिनियम 1976 को लागू करके बंधुआ मजदूरी प्रणाली को दोस्तों क्या किया गया था बताइए? दोस्तों ये जो है संपूर्ण देश से ख़त्म कर दिया गया था, ठीक है। कब? 25 अक्टूबर 1975 को। इसके अलावा दोस्तों इस अधिनियम के जरिए जो है बंधुआ मजदूर गुलामी से मुक्त हुए, साथ ही उनके कर्ज की भी समाप्ति हुई, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूरोपीय सेंटर फॉर न्यूक्लियर रिसर्च यानी कि सर्न की प्रयोगशाला कहाँ है? तो दोस्तों वह है जेनेवा यानी स्विट्ज़रलैंड में, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं सी ई आर एन की, जो कि है सर्न। फुल फॉर्म है दोस्तों इसकी organisation European for research nuclear, ठीक है, यूरोपीय नाभिकीय अनुसंधान संगठन। दोस्तों ये जो है कण भौतिकी की विश्व की सबसे बड़ी प्रयोगशाला है और ये फ्रांस और स्विट्ज़रलैंड की सीमा पर जेनेवा के उत्तर पश्चिमी उपनगरीय क्षेत्र में है, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक प्रतिवर्ष किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो वह है दोस्तों यूएनडीपी द्वारा, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय अमेरिकी लेखक श्याम सरन द्वारा लिखित पुस्तिका की पहचान करें। तो वह है house India sees the world, ठीक है।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जो है भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ था, याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए Exam Topper को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में प्रथम स्टॉक एक्सचेंज किस वर्ष में स्थापित हुआ था? तो दोस्तों वह है 1875 में। 9 जुलाई 1875 को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो कि था बीएसई, इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्रिकेट के पिच की लंबाई क्या होती है? तो दोस्तों बताइए कितनी है क्रिकेट के पिच की लंबाई? वह है दोस्तों 20.12 मीटर। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिगमो क्या है? तो दोस्तों वह है गोवा का वसंत ऋतु का महोत्सव। दोस्तों गोवा के निवासी जो है होली को कोंकणी में शिगमो या शिगमोत्सव कहते हैं और वे इस अवसर पर वसंत का स्वागत करने के लिए रंग खेलते हैं। इसके बाद दोस्तों भोजन करते हैं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, योनेक्स कप किस खेल से संबंधित है? तो वह रिलेटेड है दोस्तों बैडमिंटन से, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, स्वीडन की संसद का नाम क्या है? तो दोस्तों वह कहलाता है रिक्स डॉग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, अर्जुन पुरस्कार पाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो दोस्तों वह है एन लमस्टेन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारतीय वायुसेना में निम्न में से कौन सी कमान नहीं है? तो दोस्तों वह क्या है बताइए। दोस्तों वह कौन सी कमान है? उत्तरी वायु कमान। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से किसके बारे में विश्व का सबसे सस्ता टैबलेट पीसी होने का दावा किया गया है? तो दोस्तों वह है आकाश। ओके, लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार प्रदान किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये थे Static gk के important top thirty MCQ most important question. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और Exam Topper को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।